अगले साल पेश होने वाले बजट को लेकर रेलवे में अभी सही तैयारी शुरू हो गई है 30 दिसम्बर को DRM कारियाले का सभागार मेनी सलसत भवन सरीखे दिखेगा अब सर होगा धनबाद दिविशन के मंडल समीती के बैठकास में जारखन बिहार उतरप्रदेश और मंधिप्रदेश के सांसदों के साथ 17 सभास अदस्यों को भी आमंतरित किया गया है पाकस्तान के प्रधानमंतर इमरान खान ने गुरुवार को एक कारिक्रम भारत की मिसाल दी है उन्हाने कहा है कि हम हिंदुस्तान से काफी पीछे रहे गए उन्हाने ये भी कहा कि हम सूष्णा परद्योगी की में तेजी से आगे बढ़ सकते हैं उस तरह दुनिया बहुत तेजी से जा रही है लेकिन हम काफी पीछे रहे गए हैं हमारा पड़ोसी देश हिंदुस्तान हमसे 15-20 साल पहले सूष्णा परद्योगी की शेत्र में आया और उसका आज करीब 150 अरब डॉलर का निर्यात है केंद्र की बोधी सरकार किसानों के लिए कई योजना ये लेकर आचुकी है इसके तहत ही इसी तरह की एक योजना का पीएम किसान योजना है पीएम किसान योजना के तहत ही देश की करोरों किसानों को आर्थिक रूप से फायदा मिलता है सरकार किसानों को साल में कुल 6,000 रुपे देती है जिससे तीन किष्टों में ट्रांसफर किया जाता है केंद्रिय सड़क परिवन और राजमार्ग मंतरी नितिन गटकरी ने कहा है कि वो रूस से एक ऐसी तकनीक लाए है जो इतनौल के क्यालरी मान को पिट्रोल के बराबर बढ़ा सकती है उन्हाने कहा है कि अगर मंजूरी मिलती है तो इसका उपियोग इतनौल के क्यालरी मान को बढ़ाने के लिए किया जाएगा केंद्रे मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि उतर प्रदेश में समाजवादी पार्टी यानि कि सपा के साफ्षिन में दंगे होते थे वाला भाजपा नीत सरकार में दलालों का यूजिन हो रहा है ठाकुर ने उतरप्रदेश में भाज़बा सरकार को अपराद पर लगाने का श्रे दिया है। उन्हाने कहा कि पुछरे पान साल में हम ने उतरप्रदेश को गुंडाराच से मुक्त होते होते वे दिखा है। देश में ओमिक्रोन के बढ़ते खत्रे को लेकर केंडर सरकार ने सक्त रोक अपनाया है वाइरस से निपटने के लिए सबी राजू की तयारियों का जायजा लेने के बाद उन्हें केंडर द्वारा कुछ सुझाब दिये गए हैं इसके बाद कई राजू में सक्त पावंध य लगा दी गई हैं खास्तोर पर क्रिस्मस और न्यू इयर के जश्टन पर श्रिकन जवा कसा गया है देश के विपर ने राजू में ओमिक्रोन के बढ़ते मामलों को देखते वे उत्रप्रदेश सरकार ने क्रिस्मस के दिन यानी 25 दिसंबर से राजू में रात का कर्फियू लगाने का फैसला किया है राजू में रातरी 11 बजे से सुबह 5 बजे तक अगले आदेश तक रातरी कर्फियू रहेगा राजसरकार 1932 से 2021 तक की अवधी बे आदिवासियों की जमीन के अवेध हस्तान अंद्रन का पता लगाएगी इसके लिए भूराजस्विभाग ने सभी आयुक्तों और उपायुक्तों को पत्र लिक कर CNT-SPT Act के प्रावधान के अलोग में 14 बिंदू उपर रिपोर्ट मांगी है जारकंड सरकार ने जारकंड कर्मचारी चैनायो के तहट मैंट्रिक और इंटर्मेडियेट स्तर की परिक्षाओं के संचालन के लिए भी स्थानिय और छेत्रिय भाषाओं की सूची जिले के हसाब से अलग-अलग सन सूचित कर दी है कार्मिक विभाग ने इन भाषाओं की सूची कर्मचारी चैनायो को भी भेज़ दी है हाली में राज्य सरकार ने परिक्षा संचालन नियामवली में संचोधन कर सुनेशिद किया था कि मैट्रिक और इंटर्मेडियेट स्तर की परिक्षाओं में स्थानिय भाषा की जानकारी होना अनिवारे होगा महरास्ट्र विधानसभा के उपाध्यक्ष नरहरी जहरवाल ने शुक्रवार को विधानसभा साचिवली से कहा है कि वो एक साथ के निलम्मन के खिलाफ दायर भारतिय जन्ता पार्टी के बारह विधायकों की याचिका पर जारी चितम नयाले के नोटिस का जैवाब नहीं इन 12 विधायकों को विधानसभा ध्यक्ष के कक्ष में इस साल 5 जुलाई को पीठासी नधिकारी भासकर ज्यादव के साथ बद सुलूकी करने के बामले में राज्य विधानसभा से निलम्मित कर दिया गया पंजाब में अगले साल होने वाले विधानसभा चिनाव को लेकर के सभी पाटियों ने तयार यां तेज कर दी हैं पंजाब में शान्ती और सुरक्षा का माहौल देंगे इसके लिए उन्होंने पांच बड़े अलान किये हैं जिसके जरिये पंजाब में शान्ती स्थापित किये जाएंगे दुरसंचार विभाग ने भोगताओं के कॉल डेटा और इंटरनेट इस्तिमाल करने संबंधी रिकॉर्ड सुरक्षुत रखने के अबधी सुरक्षा कारणों से एक साल से बढ़ा कर दो साल कर दी है लाइसेंस में संचोदन 21 दिसमबर को जारी किये गये थे और 22 दिसमबर को इनका विस्तार अनिप्रकार के तेली कॉम पर्मिट तक कर दिया गया राजस्तान में कॉंग्रिस सरकार ने हाल ही में सत्ता में तीन साल पूरे किये हैं सरकार को अपने भिल बाड़ा मॉडल के लिए प्रसंचावली है जुसे कोरोना पर रोक लगाने में मदद मिली एक एमेल साक्षरातकार में राजस्तान के वोखिमंतरी अशोग गहलोत ने सपश्च रूप से सवालों का जवाब दिया दिली में गेस्ट टीचर्स को लेकर मुद्दा शान्थ होता नहीं दिख रहा है बुधवार को सिक्षा मंतरी मनिश सोधिया ने दिली सिक्षा निदेशाले को गेस्ट कॉंट्राक्ट टीचर्स की वेतनमान को बढ़ाने के लिए प्रपोजल बनाने को कहा तो वहीं दिली कॉंग्रस ने दिली सरकार से मांगा है कि तनख्वा के साथ टीचर्स को स्फाई भी किया जाए यूपी के वधानसभाज चुनाव से पहले नई वेरियंट ओमिक्रोन के बढ़ते प्रभाव को लेकर इलाहबाद हाई कोट चुनतित है उसने चुनाव टालने का सुझाव दिया है कोट ने प्रधानमंत्री चुनाव आयुक्त से अनुरोध किया है कि वधानसभाज चुनाव में कोरोना की तीसरी लहर से जनता को बचाने के लिए इंगलाट के कप्तान जोरूट ने शुक्रवार को यहां एसेज सीरीज के बाद अपनी कप्तानी गवाने से जोड़ी अफवाहों को खारुश किया है साथ उन्होंने कहा है कि उनका ध्यान केवल 26 दिसंबर से शुरू हो रहे MCG टेस्ट को जीतने पर है पांच टेस्ट माच्र की सीरीज में इंगलाट 02 से पीछे है इससे इच्पाने की उमीद कम होती जा रही है क्योंकि टीम गाबा में शुरुवाती टेस्ट में नौविकेट एडलेड ओवल में दूसरा टेस्ट 275 रोनों से हार गई थी AIMIM के नेता सुबदीन ओवेसी का एक विवादत वीडियो सामने आया है जिसमें वो एक जणसभा को संबोधित करते वे यूपी सरकार को धमकी भरे लहजे में चेतामनी देते वे नजर आ रहे हैं वीडियो में ओवेसी ने कहा है कि हालात बदलेंगे जब कौन बचाने आएगा तुमको जब योगी अपने मठ में चले जाएंगे मोधी पहाडों में चले जाएंगे जब कौन आएगा चीन के रास्ट्रिय मौसम विज्ञान केंडर ने शुकरवार को देश के बड़े शेत्रों में कम तापमान आधी का अनुमान लगाते वे शीत लहरों के लिए यलो अलर जारी किया है समचार एंजन्सी सन्हुआ के रिपोर्च के रुसार शुकरवार से रविवार तक उतर मध्यपूर्व दक्षिन चीन के कुछ शेत्र में तापमान में 6 से 10 डिग्रे सलसिस की गिरावटाने की संभावना है बिहार के जलसंसादन वभाग के मंत्री संजे जाने कहा है कि उतर प्रदेश के साथ-साथ कई राज़ों में हो रहे वधान सबाद चुनाव में जद्यू हिसा लेने वाली है साथ हुनमा ने कहा है कि दिली में पार्टी का बहुत अच्छा जुनाधार बना है और दिली नगर डिगम के साथ-साथ पार्टी वहां वधान सबाथ चुनाव भी लड़ेगी जिसमें अच्छे परनामाने की संभाध न है आधिय दिसंबर में गुनानी ठंड के बाद अब बिहार में कडाके की ठंड पड़ रही है पच्छोहवा के बहने से बिहार में सिहरन और कंकरी ठंड है कुहासे का कहर ज्यादा नहीं है इसके बावजूद ठंड अपने शबाब पर है और अब खबर अगर हम दिसंबर की बात करें तो अन्तिम सब्ता में 27 से 30 के बीच बारिश भी हो सकती है भारत में एक दिन में कोविड-19 के 6,650 ने मामले सामने आये हैं जिसके बाद संक्रमन के कुन मामलों की संक्या बढ़कर 3,47,72,626 पर पहुँच गई है वहीं उप्चाराधीन मरीजों की संक्या घटकर 77,516 ने गई है पिश्टे 24 घंटे में 374 और संक्रमन की जान जाने के बाद जान गवाने वालों की संक्या बढ़कर 4,89,133 हो गई है पूर्फ पिया मचल बिहारे बाजपई के जन्म दिन पर हर्यान में 25 दिसंबर को सुसाशन दिवस मनाय जाएगा इस सबसर पर राजुस्तरी समारो पी डेवुडी रेस्ट हाउस पंचकुला में आयोजित किया जाएगा प्रशासनिक सुधार बभाग द्वारा आयोजित किया जाएगा रहे समारों में वुख्यमंत्री मनोहर लाल खटर मुख्य अतिति के रूप में शिर्कत करेंगे पुर्वलोक सभास अदसे अरुन कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार की समासुधार यादरा पर तंज कस्तवे कहा कि राजु की परिशानियों और मुल्ब मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए ही वो इसी तरह की यातरा निकालते हैं बिहार को विशेश राज्यु का दर्जा दिलाने की नितीश की मांग से उनकी पार्टी के नेता और केंद्रे मंत्री आर्ट से पिसिंग के अलग विचार रखने पर उन्होंने कहा है कि विशेश राज्यु का दर्जा भागौलिक आधार पर अन्यकार्नों से मिलता है क्रिस्मस या नए साल पर दर्शक राजी के एकलोते तारा मंडल में अंतरिक्ष की सेर नहीं कर पाएंगे तारा मंडल आम दर्शकों के लिए बंद हो चुका है अब तारा मंडल शो का संचालन दोबारा कब से शिड़ होगा इस पर फिलहाल तारा मंडल प्रिसाफशन की पाथी शिकायतों की बाढ़ा गई है हालत यह है कि पिश्रे एक महीने में मधरिशे दुदपाद और निबंधन विभाग के कंट्रोल रूम नमबर 15545 और 18003456268 पर लगभग 7000 से अतिक शिकायते मिली हैं लोग वाहनों से होने वाली शिराप की मुवमेंट होटेल या सा अलिक्द गतिवीदी से लेकर परिवार के किसी सदसी आपड़ोसी के शिरापी ने सम्मधित जानकारी दे रहे हैं भारत के दिगत स्पिन गेनबाज हरबजुन सिंग ने शुकरवार को अंतराश्री क्रिकेट से सन्यास लेने का एलान कर दिया है यही वज़ा है कि अब तक सिर्फ भाजपा में प्रदेश स्तर पर बनाई जाने वाले उत्तर भारतिये मोर्चा को काउंटर करने के लिए कॉंग्रिस ने पहली बार उत्तर भारतिये सेल का गठन प्रदेश स्तर पर कर दिया है जारकन के अलग-अलग जिलों में विदेश से आई व्यात्रियों की पहचान कर प्रसाशन उनकी कोरोना जाच करवाने के इंतिजाम में जुट गई है मामलों के बीच पंजाब सरकार ने भी चुन्ता व्यक्त की है राज़े में ओमिक्रोन की एंट्री के बाद पंजाब सरकार अलर्ट नज़रा रही है पंजाब की सीम चरंजीद सिंग चन्नी ने लोगों से कोरोना के दौरान गाइडलाइन का विशेश धियान रखने का आगरह किया है अपनी प्रेस कॉन्फेंस के दौरान होने कोरोना के बढ़ते मामलों पर चिंता जटाई है भारत ओमिक्रोन संक्रमेतों की संख्या 300 के पार हो गई है सबसे ज्यादा प्रभावित राज्य महरास्ट है महरास्ट में गुरोबार को ओमिक्रोन वेरियंट के 23 ने मामले आए वहीं बीते दिन की बात करें तो यहाँ पर कुल 88 माम पर केस की संक्या बढ़कर 31 पर पहुच गई है वहीं गुजरात में साथ ने मामले दर्श के गए है जिसके बाद राज़े में ओमिक्रोन संक्रमन की संक्या बढ़कर 300 पहुच गई है इसके चलते माध्य प्रदेश सरकार ने एहतियातन नाइट कर फिव की घोशना की है ज इसके लाब हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं मगर समय क्या भाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाई लेकिन आप नमारे स्वालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल के इस प्रकार है आपके निसार देश के कई राजियों में ओमिक्रोन के बढ़ रहे मामलों को देखते वे क्या भारत सरकार को लॉकडाउन जैसी घोशना कर देनी चाहिए या नहीं अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बता हैं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबारा ना भूले धन्यवाद